Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, स्वागत है आज की वीडियो में। जैसा कि आप सभी को पता है, MGM allied health science institute M A H S I Mahatma Gandhi memorial medical college Indore में पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। तो नेक्स्ट प्रोसीजर क्या रहने वाला है, कौन सी अपडेट अब एम जी एम इंदौर से आने वाली है, ये सारी जानकारी वीडियो में हम देखने वाले हैं। साथ ही आज बात करेंगे कितने नंबर पर एडमिशन यहाँ पर मिलने वाला है पैरामेडिकल डिग्री और डिप्लोमा कोर्सेज के लिए। वीडियो में हम देखेंगे प्रीवियस ईयर का मेरिट लिस्ट, जी हाँ, कितना कट ऑफ जाता है एडमिशन के लिए, कितने नंबर आपको चाहिए रहते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और लिए चलते हैं आपको लास्ट ईयर की मेरिट लिस्ट पर। ये जो मेरिट लिस्ट आप देख रहे हैं 2022-23 सेशन की है, जो कि 25 फरवरी 2023 को ये सैटरडे के दिन रिलीज़ हुई थी। ये अनंतिम प्रावीण्य सूची है मेरिट लिस्ट, जो कि पैरामेडिकल डिग्री डिप्लोमा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रमों में 2022-23 सेशन में एडमिशन के लिए ये मेरिट लिस्ट जारी की गई थी। चलिए देखते हैं क्या कुछ इसमें मेंशन रहता है। मेरिट लिस्ट में मध्य प्रदेश राज्य के आरक्षण संबंधी नियमों का प्रावधान है। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट से संबंधित किसी भी प्रकार की आपत्ति होने पर आप इसमें ये संपर्क कर सकते हैं, ये मेंशन है। और थर्ड पॉइंट है कि अगर इस डेट के निकलने के बाद कोई आप आपत्ति लगाते तो उस पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। फोर्थ है, काउंसलिंग द्वारा प्रवेश हेतु दर्शाई गई नियत तिथि एवं समय पर संबंधित आवेदक को समस्त आवश्यक मूल दस्तावेज एवं पाठ्यक्रम अनुसार निर्धारित शुल्क लेकर स्वयं को उपस्थित होना अनिवार्य है। अलग से कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी। और यहाँ पे और भी काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं जिन्हें आप रीड कर सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे, काउंसलिंग में उपस्थित आवेदक को प्रवेश विवरणिका 2022-23 के अनुसार शुल्क लाना आवश्यक है। और फीस जमा न करने वाले की स्थिति में आपकी मेरिट लिस्ट के अनुसार अगर आप फीस नहीं भरते हैं तो जो भी नेक्स्ट कैंडिडेट होगा उसको सीट अलॉट कर दी जाएगी। इसके बाद काउंसलिंग के किसी भी प्रकार का यात्रा व्यय भत्ता नहीं मिलेगा। अगर आप हॉस्टल लेना चाह रहे हैं, जो कि यहाँ पे केवल फीमेल कैंडिडेट को हॉस्टल मिलती है, उनके लिए बीस हज़ार रुपये के भुगतान होने पर भी प्रवेश दी जा सकेगा हॉस्टल में। और अनंत प्रावीण्य सूची एवं आवश्यक दिशा निर्देश का अवलोकन संस्था की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा। ठीक है, जैसे कि ये लास्ट ईयर का हम देख रहे हैं कि इसमें काउंसलिंग की तिथि, काउंसलिंग कैसे रहता है इसका शेड्यूल भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस प्रकार से रहता है। काउंसलिंग की तिथि है मान लीजिए तीन मार्च 2023 को जैसे काउंसलिंग हुआ था, जैसे हम अभी इस साल का देख रहे हैं 2024 का, तो इस बार के जो सेशन है उसके लिए डेट मान लीजिए कि तीन मार्च 2024 रखा गया, तो यहाँ पे आठ बजे से काउंसलिंग स्टार्ट होगी।
जिसमें मेरिट क्रमांक एक से अस्सी तक के जिसका भी नाम आता है एक से अस्सी तक के लिस्ट में, उसमें वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, मतलब आ सकते हैं। ग्यारह बजे से होगी इक्यासी से एक सौ साठ, एक डेढ़ बजे से होगी एक सौ इकसठ से दो सौ बीस। अब ये क्या है, तो ये आपको जब आप वीडियो आगे देखेंगे उसमें आपको समझ में आएगा कि इक्यासी से एक सौ साठ क्या है, एक से अस्सी क्या है। और चार तारीख को यहाँ पे और देख सकते हैं नेक्स्ट कैंडिडेट को, को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। अब यहाँ पे ये जो लिस्ट आप देख रहे हैं ये किस प्रकार से बनती है, इस पे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है 2022-23 की। इसमें सबसे पहले यहाँ पर रैंक लिखा हुआ है। रैंक कैसे बनती है, आपके 12th के परसेंटेज को लेकर यहाँ पर रैंक बनती है। इसके बाद फॉर्म नंबर लिखा हुआ है। जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा तो आपको एक नंबर मिला होगा, एप्लीकेशन फॉर्म नंबर जिसे हम बोलते हैं, वो यहाँ पे नंबर मेंशन्ड है। इसके बाद एप्लीकेंट का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, फादर नेम लिखा हुआ है, सेक्स किस कैटेगरी से आप हैं वो लिखा हुआ है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखी हुई है, 12th के परसेंट टोटल परसेंटेज यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जब आपकी काउंसलिंग होगी, मेरिट लिस्ट बनेगी, वो बनेगी आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में प्राप्तांक के अनुसार। तो यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के नंबर लिखे हुए हैं और टोटल यहाँ पे जितने भी परसेंटेज आपके रहेंगे वो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं दिशा खंडेलवाल का 2022-23 में पहला रैंक था, जिसपे उन्होंने चौरानवे परसेंट अर्जित किए थे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में मिला के। तो इनकी पहली रैंक यहाँ पे आई हुई थी। इसके बाद आप देख सकते हैं कि एक से अस्सी तक का बुलाया गया है, तो लगभग सारे कैंडिडेट का यहाँ पे एडमिशन कंफर्म है। अस्सी तक कौन आ रहा है चलिए हम देख लेते हैं। अस्सीवें नंबर पर आ रहे हैं यहाँ पे हिमांशु शुक्ला, जिनके 81 परसेंटेज थी। ठीक है, ये आप देख सकते हैं 81 परसेंट यहाँ पे जिसके कैंडिडेट के रहे थे। उसका फर्स्ट काउंसलिंग के फर्स्ट जो टाइम रहा था उसी में इनका एडमिशन हो चुका था। क्योंकि सीट्स काफ़ी हैं और इसमें से भी आधे कैंडिडेट ने एडमिशन नहीं लिया होगा किन्हीं कारणों से। और इसके अलावा भी ये रहता है कि कैटेगरी वाइज सीट्स यहाँ पे अलॉट होती हैं, तो इसमें से भी काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जिनके अच्छे अंक रहे होंगे। अगर सीट्स भर गई होंगी तो उनको एडमिशन नहीं मिल पाया होगा। और इसके बाद जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग रही, मतलब इसी में जो दूसरे टाइम पर रहे, ये मेरिट लिस्ट के अनुसार जैसे काउंसलिंग होता है आपको समझ आ गया होगा। अगर अब भी कोई समझ नहीं आता है आपको कोई या फिर डाउट रहता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, आप इंस्टाग्राम पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका मेरिट लिस्ट जारी होगा। अब एमजीएम इंदौर में आप एडमिशन ले रहे हैं, वेट कर रहे हैं नेक्स्ट प्रोसेस का, तो अगली जो आपकी प्रक्रिया रहने वाली है वो रहेगी किस कैसी कि अब आपको मेरिट लिस्ट का वेट करना है। जैसी ही मेरिट लिस्ट आएगी आपके एग्ज़ाम फॉर्म एग्ज़ाम ये ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होने के बाद उसमें आपको आपका नाम देखना है, आपका नाम कौन सी आपका नाम आ रहा है और कौन सी आपकी रैंक यहाँ पे लगी हुई है, उसी के आधार पे आपको काउंसलिंग में यहाँ पे आना होगा। और जो भी आपकी रैंक रहेगी उसी के आधार पे आपको टाइम मिलेगा, डेट मिलेगी कि आपकी काउंसलिंग किस दिन रहने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे non eligible not eligible candidate का भी नाम है। कैसे, अगर आपकी सत्रह वर्ष से एज कम है तो फिर आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हैं। अगर आपका 12th में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी नहीं है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हैं। ये इस प्रकार से मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। हालांकि आप सभी को मैं बता दूं, ये इस बार का मेरिट लिस्ट नहीं है, ये है 2022-23 सेशन का। तो जैसे ही इस वर्ष का मेरिट लिस्ट जारी होगा तो आपको जानकारी मिल जाएगी। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर अब भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेशन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.